Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates.
नमस्कार, मैं हूं Anoop और आप देख रहे हैं Mojo Story. Lakhimpur हिंसा पर सुनवाई करते हुए आज chief justice of India N V Ramana, justice Suryakant और जस्टिस हिमा कोहली ने Uttar Pradesh सरकार पर गंभीर सवाल उठाए हैं। कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि इस मामले में 44 विटनेस थे, लेकिन अभी तक सिर्फ 4 विटनेस के ही स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए गए हैं। बेंच ने Uttar Pradesh सरकार की तरफ से अपीयर हो रहे सीनियर एडवोकेट हरीश साल्वे से यह सवाल पूछा है कि क्यों इस मामले में अभी तक तेजी नहीं आई है, क्यों अभी तक सभी विटनेस के स्टेटमेंट रिकॉर्ड नहीं किए गए। बेंच ने कहा कि हमें यह लग रहा है कि सरकार इस मामले में जांच से अपने पांव पीछे खींच रही है। इस पर साल्वे ने कहा कि ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि दशहरे के चलते कोर्ट बंद थे। बेंच ने पलटवार करते हुए कहा कि क्रिमिनल कोर्ट बंद नहीं थे। मुख्य न्यायाधीश रमन्ना ने कहा कि जल्द ही इस मामले में त्वरित कार्रवाई करते हुए सेक्शन 164 के तहत सभी के स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए जाएं। सुनवाई के दौरान हरीश साल्वे ने यह जानकारी दी कि अब तक इस मामले में 10 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जिसमें 4 को पुलिस कस्टडी में और बाकियों को जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया है। जिस पर कोर्ट ने सवाल उठाते हुए कहा कि बाकियों को पुलिस कस्टडी में क्यों नहीं भेजा गया। इस पर स्टेट काउंसिल गरिमा प्रसाद ने बताया कि सभी को पुलिस कस्टडी में ही भेजा गया था, उसके बाद जुडिशियल कस्टडी में भेजा गया। जिस पर कोर्ट ने यह जानने की इच्छा भी जताई कि क्या पुलिस ने पुलिस कस्टडी के एक्सटेंशन के लिए अप्लाई किया था या नहीं। जस्टिस रमन्ना ने स्टेट काउंसिल को यह आदेश दिया कि अगली सुनवाई से एक दिन पहले स्टेटस रिपोर्ट कोर्ट में जमा कर दें। हम आपको बता दें कि इस मामले में अगली सुनवाई 26 अक्टूबर को होनी है। अब देखना अहम यह होगा कि क्या Supreme Court के इस फटकार के बाद भी Uttar Pradesh Police की इस जांच में तेजी आती है या नहीं। आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Mojo Story. मैं हूं Anoop.
It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.